प्रतिक्रियाव बहुत वासे ए मुहुटत बीजेपीर एगुड़ा के नेटाए खौंगबाद मेल खौंबुधन कुरिया सामीखे ए मुहुटत प्रतिक्रियाव अपना कागबर है सो और हम माल करते हैं हिमन सोरेंजी की नाप के वीचे एक के बाल एक गोटाले होते रहे हैं ऐसे मुख्यमंत्री को अपने पन पर पढ़े रहने का कोई हख नहीं है इन्हें तुरंग सिस्टी को देते में अचाहिए मंदरेगा में साढ़े 500 क्रूप का गोटाला जाकें साथ कोड आलोगेशन में गोटाला इंहें इलीगल माइजी में 1500 क्रूप का गोटाला कि रूर्ल डेलप्मेंट के टुपॉइंट है उसके 500 करोण के घुटा था लांड स्कैंप सभी को लेके 300 करोण के घुटा था शराप गोटाना 500 करोण का यह बाद भाती दिन्दापाटी के उठाई है और आप इंदुजार कर रहें थे कि पहले शाज दिन सी रेड माले और जब रेड माले की को अभी सब निकान आएंगे बाहर दाज़ित दिक दोईस से हो गया हमें टार्गिट क्या रहा है जी नहीं जी कानून अपना काम कर रहा है वह आपको बता रहा है कि कानून की ताकत क्या है लोगत्त्त में आपागी की ये बात समच्छ होगे लिए और जैसा मैंने कहा घमंटिया की इंटी एलाइंस की एकी गारिंटी रश्टचार कर्मिशन भोली जूट खथोट और दबारी मैं आपको कुछ उधारण देता हूँ मैंने आपको बनाएं किस तरह से अभी अक्तुपर महां में बैक्टूरू में कॉंग्रेस के रिष्टेदार कि यहां से ब्यादिक्स करोड़ भूटे है नग्दीव हूँ अधिक्रियाओ बहुत वासे खर बत्र आमी मुल्टात आको पार्थो जूटी बरार होच खंग्जुक्त होब विसारी सो भिखोई चो खंग्रां तारो धिक जानी बले पार्थो आपनी कठापाटी आसलो खे प्रतिवेदान खनर भिखोई आपनार प्राखो भिस्तारे जा तेम एखन पत्र जुगे अभिजुक उत्थापन कोरिसिल स्पीकारों अम्बी लाखे अभिजुक दिसले त्यां अभिजुक्त होई से मुहा मुत राए उद्धुक्पोटी दर्सन हिरान अंदानीर होई बा तेम निद्देख़त पन्शास्ता एने धरनोर प्रस्णों खालख दरसनः हिरान अंदानी बानी जिक्भवे लाबम ढवांबितो हो वा धरनोर अंकी से नÍक सरनकोटी वीरॉद्ध्ध्रासन कोरी मुहा मुथ्ध्राई कि este वृट्ध्ऽ एन आओ नीरुक्पर्सन कोज के तुमान प्रस्णों खुद्ध्राई मुथन्ध्राई हुद ऌिरानन्दान Isthahad it is日本 पותिदंधी इत्ड़गीर पीरुद्धासरान कोलिये रेकाव आई ए्टीघाकी因为 अठाप्ड़ारमोज्य थी यूण होुआ है एमेल आई eg रो قावेमेल आईडर एकस्वरेरे पास्वर।on आईख्यना दानिक देशले चिहां चैनले को मेंटर धाएं मोगी रगा शापन क्रज़ा है लोडीचाना अट्परा डीक प्रायचा खहा हों, जगे कि मुहां मुहां मुटर अब सा दावा जागा रहा वाद कन वह bestया, ही रहान रहा प्रस्ट झुधर बीनिमाग नहीं है वह प्रहा है प्रहू है टॉन के टेसी टेटमेंड इस कोमेटरी एमेल जो गे घर कि इह एक रहा है पर विचोर से बहुझाज रहाँ पर खुंटिछ तो,री दो, सैंध। प्रश्न है कि यह संसदी कार्यमंति स्री पहला जोशीजी के प्रस्ताओं को सदन में मद्दान के लिए रखता हूं प्रश्न है कि यह सभा डाक्टर निशीकान दूबे संसदारा संसद सदस्य स्रीमति महवा मुत्रा के वुरुद सदन में प्रश्न पूछने के बदले नगदी में प्रत्यक्ष सनलिक्ता के समन्द में दिनाग 15 अक्टूबर 2023 को दी गई शिकायत पर आचा सहिता की पहली श्रकों को स्युकार करती है कि सांसद स्रीमति महवा मुत्रा का आचरन अनेतिक और संसद सदस्य के रूप में असोबनी है और इस कारण को लोगसवा सदस्य बने रहना उप्युक्त नहीं होगा इसलिए संकल्प करती है कि उन्हें लोगसवा की सदस्ता से निश्कासित कर जो सदस्थ इस प्रस्ताओं के प्रक्ष्म हां के वुरोध में ना चाहिए मेरे विचार में निडने हावालों के पक्ष्मा प्रस्ताओं स्थीकत हुआ आड़ो आपन ए तिमध्ध कोसल दिन नीखो विजेपी ताके आक्तपुक को समुर्थ ने शुजग ना दिए पास्षो शातान नो पाटा रिपोर्ट पाथिए आध घंटर मुद्देर शबाई डिसकाशन कोरें बालबाल कोरें सांग्षद रा बोलेचे आमादेर इंडियान अलाइंस रा बोलेशिए आमादेर रिपोर्ट पारवार शुजग दाओ शेटा पुर्जंत देया हुए नी आमन की महुआ के आत्तपुक को समुर्थ ने शुजग देया हुए नी एटा देखे बोजा जाए जे पॉलेटिकाली बिजेपी गौनतांत्र शाते लोरते पारे ना पॉलेटिकाली ओधिर पॉलेटिकाल भ्याड़न डेटा राजनोय चिक पतेहिंशा चोरीजार्त करबात जर्णुब एक जोन महीला के स्प्रेशाली बिलोंग्ष्ट यांग जेनारेशेन ताके जेभाबे हिनास्ता करा हुए छे जेभाबे क्लासिकल एक्जाम्पल ले छे आमी शेटा के दिक्कार जानाई दल शम्पुन नभाबे मौमामो इत्र पाशे छीलो आछे एबंग ठाकबे आमरा चिये एछेला हम सुविचार होक। विचार कोलने आमादेर कुण आपोत्ति नी तुमिसिस बियाईयो कोरबे आबारोदिके एक्सपाल्शानो कोरबे क वाजवदे एलेक्सन दुमाजवदे तीनमाजवदे बरदरर एक्सेशने एटन कोत्ते पर्तो शेख शुजयक्ताव तुम्रा दिलेना एद मुद्धी प्मानित है जो भीजवदी कोतर पोती हिंग्स परान राजनिती करी तुम्र क bureau i gonna अन्या greater तु सीड़ झुट और विजवदेश कर्शने इपूर । अ 还 don't understand 50 इवंच्व stirred ७ाइपटेंट फ़ीएव टे परिप्ती समें पजियू पिज मैंजे फॉरी बांगरदयst ए cann 475 persone 5 बांगर पիशरी six months reference 90% in the Parliament they lay the report and after that they gave half an hour time to all the parties including BJP to discuss the matter and to expel Mahuma Mahitra I don't understand how the members will go through for 95 pages within this half an hour and how all the speakers will take a decision today I congratulate the Indian Alliance all they are together we are united they fight back and party fully supporting Mahuma's case she is elected by the people and she belongs to women and young generation and for all the community caste creed and everything so how they betray and how they betray the democracy how they betray the democratic rights how they betray even the self-defense of the victims they didn't allow Mahuma to take her own stand to explain her situation without taking any justice you have done full injustice it's a democracy of constitutional rights it's a sorry it is a betray to your constitutional rights it is a they ditch the people they ditch the Parliament they ditch the Constitution because they have the majority today may be they are in majority but tomorrow they may not be there we have also two-third majority we can do anything we can take expel anybody from the house but is it proper without the detailed case only to expel somebody will give the justice we try our best that let all the parties must raise their voice and they should get their opportunity because sometimes take the decision to suspend somebody or to expel somebody but this case in this particular case I am telling you that Mahuma is the victims of the circumstances and I strongly condemned it party is totally behind the Mahuma and our party will fight along with Indian Alliance together this matter open our eyes again against the vindictive politics of BJP we really it is unfortunate for the democracy I thought that Prime Minister must have considered it but just now I have got the information though I am not there I am not in Calcutta I am in Karsiam I am in Hills but when I got the all information I am shocked it is a sad day for the Indian Parliament after three four months there will be election so only one session is left out for that Mahuma can attend the public Parliament in the outside of the house it will boost up her moral image and it will boost up her morality she should be she should fight it boldly we will fight it boldly these two three months no matters the matters is the decision many all the boldly this is a vendetta politics of BJP I have already mentioned they kill the democracy they ditch the people within half an hour every political party has been discussed 2-3 minutes 2-3 minutes 2-3 minutes and now they have taken a decision and you left 495 pages and you and you हमोरे स्वापने लिर्खंग बाद नमस्कार